गुद मॉर्निंग और स्टुडेंट आज हम लोग पढ़ेंगे टी बीए में इसके बारे में युनिटेट युनिटेट में 1.2 पढ़ेंगे हम लोग जिसका सब्जेक कोड है 1618403 सबसे पहले आएगा वाई प्लान बैक अप क्या है वाई प्लान बैक अप में यह डेटा बेस बैक अप कीज़े स्टूर करके रखता है डेटा बेस का यह कहने का मतलब किसके है इसको कॉपी करके डेटा को हम लोग पिन ड्राइप में या सीडी में रखते हैं में लो इसको डेटा बेस बाक पर स्टोरेज कहा जाता है निस्ट है इस जेफगार्ड अगांस अनेक्स्टेट डेटा लॉस अप्लिकेशन एर्स इसे में आता है इट पोटेट्स देटा बेस अगांस डेटा लॉस फिप देटा लॉस देटा लॉस दिन इूज़िंग और डेटा लॉस योजिंग अगर डेटा लॉस हो जाता है तो उसको हम क्या कर सकते है बन मिलेद कर सकते यहॉस इसमें कितने टाइप के होते हैं, ये बैकप आप डिभाइड इन इतो टू टाइप्स, एक होता है फिजिकल बैकप, दूसरा होता है लोजिकल बैकप, फिजिकल बैकप होता क्या है, are the backup of the physical files using storing and recovering your database store कर सकते हैं, recover कर सकते हैं such as data files, control files and archive यह सारा चीज जो है, इसमें physical backup के अंदर आता है फिर इसमें next आता है ETJ, copy of a file a storing database, information to the some other locations it includes backup of the logical data like view, procedures, functions, tables, etc हम लोग Excel में क्या बनाते हैं function logic लगाते हैं, formula लगाते हैं, tables बनाते हैं यह सारा चीज जो है, इसमें include जुरा हुआ रहता है a storage of data क्या होता है data storage है, memory structure in the system memory structure, जिसे हम लोग CPU के अंदर बहुत सारा उसमें structure बना वज़ा जैसे RAM का DDR1, DDR2, DDR3 यह सारा चीज हमारा storage of data के अंदर आता है जिसको RAM बोलते हैं logical backup क्या होता है logical backup logical backup contains logical data which is extracted from a database it's include backup of the logical data like view, procedures, functions, tables, etc ठीक है, जिसे अभी बताया मैंने, वह से सेम है इसमें system अगर crash कर जाता है, इसमें बहुत सारा हो, जैसे मान लिजिए, कंप्यूटर पर काम कर रहा है उसका OS करप्ट कर गया crash कर गया system transaction failure काम कर रहा है, file काम नहीं कर रहा है, network failure net आ रहा है, net आना बंद हो गया, उसको fail लिख किया है disk failure जो अंदर hardware में लगा होता है, disk failure लिख के आता है, media failure और मान लेजिए, control panel के अंदर, media जो अगर install हम करते हैं, वह अगर cd और चाहे कुछ भी अगर video देखते हैं, media failure हो जाता है, यह सारा चीज हमारा, logical backup के अंदर आता है